तो है एक पूरा पूरे वर्ल्ड में हमारी एक संस्था है jito. तो अभी हम jito जो हमारा है jito Connect से, तो उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिलेगा जो अपनी इच्छा, जो उन्होंने एक सपना देखा था, ड्रीम देखा था, हर लड़का लड़की ड्रीम देखता है कि उसको एक मन में चाहा वैसा लड़का मिले, वो एक प्लेटफॉर्म हम मुहैया कराते हैं, उनको आपस में इंट्रोड्यूस कराते हैं, उनको मैच मेकिंग करा के देते हैं। इसके लिए हमने क्या किया है कि पाँच हज़ार स्क्वायर फीट का एक डोम तैयार किया है, क्योंकि पहले तो क्या होता था कि हमारे जब बहुत पुरानी बात करें मेरे टाइम या उससे भी पुरानी, तो दादा दादी नाना नानी या गाँव के बुजुर्ग करा देते थे हो जा। तो अब धीरे अब धीरे
दरमियान तो जो है लड़कियों के ना लड़की को देख पाती थी, लड़कों को ना लड़
जी जी तो अब क्या सिंगल फैमिली हो गई सारी, हम 500 या 700 के बाद हम रजिस्ट्रेशन नहीं लेंगे, उसके बाद हम रजिस्ट्रेशन बंद कर देंगे।
अच्छा, यहाँ पर भी जो है लिमिटेशन होती है कि आपको जो
लिमिटेशन इसलिए कि मैं उनकी बहुत ज़्यादा करने से फिर उनको पूरा मौका नहीं मिलता है। हम चाह रहे हैं कि लड़के लड़की, अब वो पहले वाला तो रहा नहीं कि पेरेंट्स के साथ बैठ के बात करेंगे। अभी रिसेंटली मैंने गुड़गांव के साथ, गुड़गांव मैट्रिमोनी में बहुत अच्छा किया था, वहाँ भी काफ़ी कैंडिडेट्स आए और कईयों की शादियाँ वहाँ पे तब्दील भी हुई है।
अगर कहा जाए तो आज तक आपने सुना होगा love marriage, अरेंज मैरिज, लेकिन अगर आपको कोई एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिले जहाँ पर आप एक लड़का भी अपनी पत्नी को, यानी कि जिसको इसको प्रेम हो जाए, देखते ही प्रेम हो जाए, उसको चुन ले, या एक लड़की जिसको एक युवक में प्रेम दिख जाए, है ना, चौंकाने वाला है ना। दरअसल इसी को ही लेकर के आज हम बात करेंगे। हमारे साथ कमाल जैन सेठी जी हैं जो इसको लेकर के चर्चा करेंगे और बताएंगे कि पूरा कार्यक्रम आखिर में है क्या। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे शो पे, चैनल पे। सर, जो आप जिस प्रोग्राम के अभी आप बात कर रहे थे, क्या कुछ है, मैं जानना चाहती हूँ पहले।
जी हाँ मैडम, हमारा jito है एक पूरा पूरे वर्ल्ड में हमारी एक संस्था है jito. तो अभी हम jito जो हमारा है Jito Connect से हम Jaipur के अंदर छः से आठ को एक बहुत महा आयोजन कर रहे हैं, जिसके अंदर पूरे वर्ल्ड वाइज करीब दो लाख जैन बंधु सम्मिलित होंगे। उसी jito का पार्ट है हमारा jito matrimony, जो कि हमारे जो डायरेक्टर हैं सुषमा जी कांकरिया और जो हमारे चेयरमैन हैं प्रवीण जी ढोका और चीफ सेक्रेटरी है संदेश जैन जी और हमारी सारी टीम, उसमें करीब पूरे देश भर से पाँच सौ से ज़्यादा कैंडिडेट आएंगे सुयोग्य वर वधू को तलाश के लिए अपने पेरेंट्स के साथ। तो उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिलेगा जो अपनी इच्छा, जो उन्होंने एक सपना देखा था, ड्रीम देखा था, हर लड़का लड़की ड्रीम देखता है कि उसको एक मन में चाहा वैसा लड़का मिले, वो एक प्लेटफॉर्म हम मुहैया कराते हैं, उनको आपस में इंट्रोड्यूस कराते हैं, उनको मैच मेकिंग करा के देते हैं। इसके लिए हमने क्या किया है कि पाँच हज़ार स्क्वायर फीट का एक डोम तैयार किया है। उस डोम के अंदर हमने बारह कैबिन भी बनाए हैं ताकि वो अलग से बात कर सकें। इसके अंदर जैसे एज वाइज हमने अलग रखा है, प्रोफेशनल जैसे डॉक्टर, वकील, चार्टेड अकाउंट वो अलग रखे हैं। हमने डाइवोर्सी और री मैरिज वालों को भी मौका दिया है, जिनकी एज ज़्यादा हो गई है उनको भी मौका दिया है, क्योंकि आजकल आप जानते हो कि जब आदमी जब पढ़ाई करता है तो स्टडी में अट्ठाईस, उनतीस, सत्ताईस साल उनके निकल जाता है, फिर कैरियर कंपटीशन तीस बत्तीस साल हो जाते हैं। वो इस एज के बाद है ना उनको बड़ा मुश्किल होता है मैच मेकिंग करना लड़के लड़कियों को, तो वो काम हम कराते हैं। क्योंकि पहले तो क्या होता था कि हमारे जब बहुत पुरानी बात करें मेरे टाइम या उससे भी पुरानी, तो दादा दादी नाना नानी या गांव के बुजुर्ग करा देते थे हो जा। तो अब धीरे अब धीरे
दरमियान तो जो है लड़कियों के ना लड़की को देख पाती थी लड़कों को ना लड़का।
जी जी, तो अब क्या सिंगल फैमिली हो गई सारी, तो अब कोई जिम्मेवारी भी नहीं लेना चाहता है। तो ये जो बीड़ा है jito ने उठाया, jito matrimony ने उठाया है और हमने पीछे भी ऐसा एक किया था, उसमें बहुत सक्सेस रहा और काफ़ी उसमें शादियां भी हुई है। आगे भी हम ऐसा करते रहेंगे।
इसके संस्था के बारे में मुझे बताइए, जैसे आपने कहा कि एक बड़े उस आयाम पर जा कर के जैन के तबके के लोगों में साथ में होगा, तो क्या वहाँ पर केवल सारे जैन ही रहेंगे या अदर कास्ट के भी लोग वहाँ पर आएंगे?
हाँ मैम, फिलहाल तो जो jito है, क्योंकि ये जैन इंटरनेशनल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है jito, ये अभी हम जैन से ही है, सारा जैन से ही कर रहे हैं, क्योंकि हमारे जैन समाज में काफ़ी दिक्कत आ रही है। वो अच्छा सही संबंध नहीं मिलने से फिर डाइवोर्स के केस आते हैं, चाहे कोई भी समाज हो, तो उनको डाइवोर्स को रोकने के लिए और मन चाहे ड्रीम जो गर्ल होती है, ड्रीम जो बॉय मिलना है, वो हमारा हम बेच कराते हैं उसके लिए।
अच्छा, मतलब कि बेसिकली ये जो है जैन धर्म में जो आप देख रहे हैं कि बहुत सारी जो गैप आ रहे हैं, जनरेशन गैप से लेकर के मैरिज गैप से लेकर के, तो उसके दरमियान जो है उसको कम करने के लिए आपकी संस्था ये काम कर रही है।
जी हाँ जी, उसके लिए हम काउंसलर बुलाते हैं, सब तरह से उनको, उनको हेल्प करते हैं कि उनको कोई एडवाइस चाहिए तो हम एज ए पेरेंट्स उनको एडवाइस देते हैं कि कैसे क्या करना चाहिए। और काफ़ी जो हमारे थ्रू हुए हैं बहुत सक्सेसफुली हुआ है। मैं पूरे जैन समाज से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप जो छः से आठ jito सोलमेट के नाम से जो हमारा अभी महा आयोजन Jaipur के अंदर Jaipur exhibition and conference centre में हो रहा है, वहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन तुरंत कराएं, क्योंकि हम पाँच सौ या सात सौ के बाद हम रजिस्ट्रेशन नहीं लेंगे, इसके बाद हम रजिस्ट्रेशन बंद कर देंगे।
अच्छा, यहाँ पर भी जो है लिमिटेशन होती है कि आपको जो है मतलब
लिमिटेशन इसलिए कि मैं उनकी बहुत ज़्यादा करने से फिर उनको पूरा मौका नहीं मिलता है। हम चाह रहे हैं कि लड़के लड़की, अब वो पहले वाला तो रहा नहीं कि पेरेंट्स के साथ बैठ के बात करेंगे, अब लड़के लड़कियां आजकल अलग से बैठ के बात करना चाहते हैं, उनको टाइम देने वाले हैं।
आपकी संस्था ये लगभग कितनी बार से काम करवा रही है, कितनी बार अभी तक ऐसे जो सेशन है वो लग चुके हैं?
ये काफ़ी सेशन पूरे इंडिया वाइज हम करते रहते हैं। खुद मैंने दो बार कर चुका हूँ यहाँ पे। पहले मैंने दिल्ली के अंदर होटल रेडिसन में किया था, अभी रिसेंटली मैंने गुड़गांव के साथ गुड़गांव मैट्रिमोनी में बहुत अच्छा किया था, वहाँ भी काफ़ी कैंडिडेट्स आए और कईयों की शादियाँ वहाँ पे तब्दील भी हुई है।
बेसिकली तो सक्सेस कितनी मिली?
हाँ, मैं वही कह रहा हूँ कि जितने जैसे कैंडिडेट आए पाँच, सपोज तीन सौ कैंडिडेट आए, तीन सौ में पाँच तो पाँच दिन के अंदर ही हो गया हमारा। उसके बाद अभी सब आपस में बात चल रहे हैं और जो बायोडाटा आ रहे हैं, हमारे पास काफ़ी डाटा है, करीब करीब पाँच हज़ार से ऊपर के हमारे करंट डाटा है सब चीज़ों, चाहे वो डॉक्टर हो, वकील हो, चाहे कम पढ़ा हो या ज़्यादा पढ़ा हो, डाइवोर्स हो, री मैरिज हो, हम डाटा एक दूसरे से मैच करके उनको प्रोवाइड कराते हैं।
बिल्कुल ठीक है। तो देखिए, love marriage की बात सुनी होगी आपने, अरेंज मैरिज की बात सुनी होगी, सोशल मैरिज की भी किस्से सुने होंगे, लेकिन मिस मैच अगर जिस तरीके से कहा जाए, मैच मेकिंग कहा जाए, तो मैच मेकिंग मैरिज की जो जिम्मा जैन साहब जी ने उठा रखा है वो देखने वाला होगा। फिलहाल तो अब तक के लिए आप बने रहे News1 India पर। कैमरा पर्सन राज के साथ आस्था तिवारी।